नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। आज अपन पढ़ने जा रहे हैं, ये समझ के चलो कि आज हिंदू त्योहार वाली अपनी अंतिम क्लास है और इसके बाद में अपन जो है एक क्लास लेंगे जो मुस्लिम संप्रदाय के त्योहारों से संबंधित होगी और एक अन्य से संबंधित। इसी के साथ में आपके जो है त्योहार वाली क्लासेस पूरी हो जाएगी और पूरी व्यवस्थित तरीके से होगी, ठीक है। तो आज जो बचे हुए त्योहार है वो सारे पढ़ेंगे। साथ ही आज के GGD फैक्ट में भी आपको स्पेशल फैक्ट मिला है, जो सारी एकादशी एक साथ में एक ही इमेज के रूप में दे दी गई है। मैंने आज की क्लास में भी उसे शामिल किया है, देखो मैं बताता हूं ये। तो जिसने अभी तक टेलीग्राम से ये GGD फैक्ट नहीं देखा है देख लेना। एक तो ये, एक हमारी टीम काम कर रही है, सारी पूर्णिमा एक साथ आप लोगों को दे दी जाएगी, कौन कौन सी है, एक सारी अमावस्या। तो फिर कितना मतलब आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए पढ़ना, इसे ही कहा जाता है संकलन। बेहतरीन संकलन कर रहे हैं रामनिवास जी, स्पेशल थैंक्स है इनको कि ये भी स्टूडेंट के लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं और एक से एक बेहतरीन फैक्ट बना के दिया। ये 108वां फैक्ट है, ठीक है। तो इसको भी अभी पढ़ेंगे अपन और साथ ही साथ आपको ये टेलीग्राम से प्राप्त कर लेना है, ठीक है। टेलीग्राम से जुड़ जाओ, देखो ये फायदा है आपके, ठीक है ना। चलिए तो शुरू करते हैं अपनी आज की इस क्लास को। आज की क्लास में स्पेशली जो है अपन वैसे मकर संक्रांति से शुरू करेंगे, यानी कि देख लो यदि ग्रेगोरियन कैलेंडर देखोगे तो भी पहले महीने से शुरू होगा और होली मनाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज की अपनी ये कौन सी क्लास है, क्लास नंबर 77। तो वरिष्ठ अध्यापक और स्कूल व्याख्याता दोनों में काम आएगी, ठीक है ना। चलिए आते हैं अपन पहली स्लाइड पे। देखो सबसे पहला त्योहार, ये ऐसा त्योहार है जो हिंदू यदि देखें अपन कैलेंडर के अनुसार न मनाकर अपन मनाते इसको ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार। ग्रेगोरियन कैलेंडर यानी कि जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल वाला जो अपन कैलेंडर काम में लेते हैं उसके अनुसार ये अपन मनाते हैं, है ना। कब मनाया जाता है? 14 जनवरी को मनाते हैं। कब मनाते हैं मकर संक्रांति को? 14 जनवरी को मनाते हैं, ठीक है ना। डेट सही है, 14 जनवरी को मकर संक्रांति अपन मनाते हैं। देखो हिंदू माह के अनुसार ना मनाकर ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार मनाया जाता है। इस समय क्या होता है कि वैसे देखा जाए तो वर्ष दो अयनों में बटा है, दक्षिण अयन और उत्तरायण। तो सूर्य जो है, ठीक है ना, अपना क्या है, सूर्य जो है वो इस समय उत्तरायण होता है, यानी उत्तरायण में प्रवेश करता है। क्या कह देंगे इसे? उत्तरायण। तो जैसे कि गुजरात साइड में देखोगे तो वहां पे मकर संक्रांति न कह के इसे उत्तरायण कहा जाता है। बस उत्तरायण का ही जो है शब्द बदल गया है और इसे उत्तरायण कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये उत्तरायण है, ये ध्यान रखना। अब इस समय एक और चीज है, ये संक्रांति क्यों कहते हैं? जब किन्हीं दो चीजों का मिलन हो या एक चीज जो है वो एक स्थिति से दूसरी स्थिति में जाए तब इसे संक्रांति कहा जाता है, ठीक है, संक्रांति या संक्रांति। अब ये संक्रांति इसलिए होता है क्योंकि ये सूर्य है ना, यही क्यों मनाते हैं वो मैं बता रहा हूं। ये सूर्य है ना, ये धनु राशि से, ये धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करता है, धनु से मकर में प्रवेश, इसीलिए इसे कहा जाता है मकर संक्रांति। ठीक है, तो उत्तरायण क्यों कहते हैं, मकर संक्रांति क्यों कहते हैं, दोनों बता दी। अब इस समय सूर्य पूजा का विशेष महत्व है, सूरज भगवान की पूजा की जाती है। ठीक है ना, सूरज भगवान की पूजा की जाती है, क्या ध्यान रखो। उसके अलावा दान पुण्य किए जाते हैं, विशेष रूप से दान पुण्य बहुत, मतलब दिल खोल के दान पुण्य किए जाते हैं इस दिन। बहुएं अपनी रूठी हुई सास को मनाती है। देखो गोल्डन चांस है यहाँ पे, यदि साल भर में कोई मनमुटाव हुआ है, ठीक है, सास यदि नाराज है, अब कई जने मतलब एडा भी स्टूडेंट पड़े गुरुजी मारता हाउ जी बोले ही कौन, ठीक है, मेरे तो सासू जी ऐसे करते हैं वैसे करते हैं, अरे कैसे भी करते हो तो यहाँ पे मकर संक्रांति के दिन मना लेना, ठीक है, क्योंकि रूठी हुई सास को मनाती है यहाँ पे बहुएं। ठीक है, पतंग महोत्सव, अब मकर संक्रांति के दिन क्या उड़ाते हैं अपन, पतंग उड़ाते हैं, तो पतंग महोत्सव। तो यहाँ पे यदि अपन राजस्थान में पतंग महोत्सव देखें तो दो जगह का बहुत प्रसिद्ध है, एक तो जयपुर और एक जैसलमेर, एक जैसलमेर। वैसे अंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सव देखे जहां पे बहुत सारे देश के लोग आते हैं और अपनी अपनी अलग अलग तरह की बहुत बड़ी बड़ी पतंगे और वो उड़ाते हैं, वो अहमदाबाद में होता है। ठीक है, अहमदाबाद के अंदर फ्लावर शो भी लगता है इन्हीं दिनों में, बारह तेरह चौदह तारीख तक चलता है ये। तो अंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सव भी मनाया जाता है और फ्लावर शो भी होता है। मैं तो खुद ये चीज देख के आया हूँ, अंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सव, बड़ा आनंद आता है। बड़ी बड़ी पतंगें, कोई ड्रैगन साइज की और कोई अलग अलग आकृति की पतंगें उड़ाई जाती है। दूनी गांव और एक और ध्यान रखना, दूनी और आवा, दूनी और आवा में दड़ा महोत्सव खेला जाता है। दड़ा क्या होता है, एक बार प्रश्न भी बना था, मारदड़ी। प्रश्न ये बना था कि मारदड़ी क्या है, तो मारदड़ी क्या है, एक खेल है जो हमने तो भाई बहुत खेला, कसा कसा के मारी है। कपड़े की बनाते एक बॉल, कपड़े की बनाते हैं क्योंकि देखो टेनिस बॉल वगैरह तो लग जाती है, कपड़े की बनाते हैं। खास तौर पे मैं बताऊं ना, देसी तो मोजा लेते हैं, ठीक है, सॉक्स मोजा लेते हैं, उसके अंदर दूसरे कपड़ा कागज वगैरह कुछ भी भर के उसको टाइट एकदम बांध के बनाई जाती है बॉल, तो ज्यादा लगे भी नहीं और लगे भी, ठीक है, लगती भी है लेकिन इतनी भी नहीं कि आदमी मर जाए। तो यहाँ फिर जो है दड़ा महोत्सव यही है कि इसमें क्या है, फिर वो मार दड़ी होती है, वो दड़ी हो जाए, दड़ी यानी बॉल, फिर उसको जो है खेच खेच के मारते हैं, जिसके पास भी जाएगी, जिसके हाथ में आएगी, सामने दिखेगा उसके दर्दना दन्ना के मार देता है। तो ये मार दड़ी, दड़ा महोत्सव भी इसी तरह का है। और ये प्रश्न तो बना है, और इससे पहले मैंने जो जिला दर्शन पहले करवाया था एक बार इसी चैनल पे, तब मैं ये बता चुका था, उसके बाद में प्रश्न बना था, तो यहां से पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों के ये सही हुआ था, क्योंकि ये प्रश्न वैसे कॉमन पढ़ने में नहीं आता, किसी सिलेबस में कॉमनली पढ़ने में नहीं आता कि हाँ मारदड़ी क्या है, क्योंकि शब्दावली से संबंधित प्रश्न है राजस्थानी, तो ये ऐसे ही चलती क्लास में कहीं पे आ जाता है, तभी ये चीज क्लियर होती है। ठीक है, चौपड़ा का वाचन किया जाता है इस समय। चौपड़ा क्या है, संत मावजी के ग्रंथ है, संत मावजी का ग्रंथ, इस दिन चौपड़ा का वाचन किया जाता है और पूरे साल भर की भविष्यवाणियां की जाती है इस समय, ठीक है ना, संत मावजी की चौपड़ा, ठीक है। चलिए अब देखो एक संकट चौथ तो यहां आती है और एक संकट चौथ मैं पहले पढ़ा चुका हूं आप लोगों को। आप लोगों का टास्क ये है, पहले संकट चौथ एक और पढ़ाई है, वो कौन से माह में आती है, दोनों संकट चौथ आती है, ठीक है, इसे तिल चौथ भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताना आप लोगों को कमेंट करके कि एक संकट चौथ मैंने अब आपको इन्हीं क्लासेस में पढ़ाई है, तो जिन्होंने ध्यान से पढ़ी है वो बताएंगे कि हाँ सर संकट चौथ एक वहां पे भी पढ़ाई थी आपने, और दोनों ही ध्यान में रखनी है, ठीक है, बताना। इसे तिल चौथ भी कहते हैं। यहाँ पे मतलब गायों को काले तिल से बने हुए भोजन या ऐसे करवाए जाते हैं, तो इसे तिल चौथ भी कहा जाता है, ठीक है। चौथ माता का मेला भी बढ़ता है इस समय, चौथ माता का मेला, और कंजर जाति की जो है आराध्य देवी है चौथ माता, ठीक है। चौथ का बरवाड़ा के अंदर कहां पड़ता है? चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर, कहां पड़ता है? सवाई माधोपुर चौथ का बरवाड़ा के अंदर। इसके अलावा देखो षटतिला एकादशी, कौन सी षटतिला एकादशी? माघ कृष्णा एकादशी को मनाई जाती है। मौनी अमावस, मौनी अमावस जो है ना साथियों, ये मनु स्मृति के रचयिता मनु का जन्म हुआ था इस दिन, इस दिन मनाई जाती है मौनी अमावस्या, ठीक है। कब आती है ये? माघ अमावस्या के दिन आती है। कब आती है? माघ महीने में। ये सारे माघ महीने के त्योहार है। बसंत पंचमी, अब बसंत पंचमी के दिन वस्त्र कैसे पहने जाते हैं? पीले वस्त्र धारण करते हैं, ठीक है। बसंत ऋतु का आगमन हो गया है, ठीक है। बसंत पंचमी माघ शुक्ला पंचमी को सरस्वती पूजा करते हैं, पीले वस्त्र पहनते हैं, और स्कूलों में तो बहुत जबरदस्त आयोजन होते हैं इस दिन। और इसके अलावा गार्गी पुरस्कार जो दिया जाता है, बालिकाओं को जो गार्गी पुरस्कार दिया जाता है वो इसी दिन बसंत पंचमी के दिन दिया जाता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है बसंत पंचमी वाला, ध्यान रखना। बसंत ऋतु का जो है शुरुआत यहीं से हो जाती है। तो ये आ गए आपके माघ महीने के त्योहार। यदि पूछते हैं प्रश्न, देखो इनमें से बाहर नहीं पूछते हैं, जहां पिछले प्रश्न उठा के देख लो, यही प्रश्न पूछे गए और यही आप लोगों को याद करने। लो स्क्रीनशॉट, वैसे आपको पीडीएफ मिल रही है टाइम टू टाइम, लेकिन फिर भी स्क्रीनशॉट ले लो ताकि जो हाथों हाथ नोट्स बनाते हैं उनके लिए काम की चीज है। फिर देखो माघ के बाद में अपन को पढ़ना है फाल्गुन माह, ठीक है। यानी कि अब इस फाल्गुन को एक और नाम से अपन देसी भाषा में कह देते हैं फागण। क्या कह देते हैं? फागण, आयो फागणियों, ठीक है। फागण के फाग महोत्सव जिसे कहते हैं, इसी समय जो है फाग महोत्सव होता है, फाग महोत्सव रंगों का त्योहार है, रंग बिरंगी होली, फागणिये गाए जाते हैं, यानी कि फागण जो है गीत गाए जाते हैं, फागणियों में गालियां भरपूर गाई जाती है, फुल गालियां गाई जाती है, ठीक है। अब क्या बताऊं आपको <laughs> ठीक है। फाल्गुन कृष्णा त्रयोदशी, अभी तो आएंगे अपन होली पे, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट त्योहार है वो फाल्गुन कृष्णा त्रयोदशी को महाशिवरात्रि। क्या होता है? शिव जन्मोत्सव मनाते क्या है? शिव जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है।
अकाल मृत्यु वो मरे जो कर्म करे चांडाल का, काल भी उसका क्या बिगाड़े जो भक्त है महाकाल का। तो महाकाल की पूजा होती है। महाकाल, महाकालेश्वर मंदिर का है, उज्जैन के अंदर है। तो यहाँ पे जो है आपको ध्यान रखना शिव महोत्सव और सिवाड़, सिवाड़ का आया हुआ है, यही जो आप देख रहे हो ना, सिवाड़ आया हुआ है सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर। सिवाड़ में प्रसिद्ध शिवरात्रि का मेला भरता है। और ये जो मंदिर का फोटो आप देख रहे हो, ये सवाल एक बार बना है, जो मंदिर का फोटो दिख रहा है ये सवाल बना है, मंदिर श्री घुष्मेश्वर द्वादशा। देखो यही प्रश्न बना था, यानी कि सिंपल भाषा में बताऊं तो बारहवां ज्योतिर्लिंग क्या है, बारहवां ज्योतिर्लिंग। और यही बना था कि राजस्थान में बारहवां ज्योतिर्लिंग कहाँ है, तो सिवाड़ के अंदर घुष्मेश्वर महादेव जो मंदिर है, और मंदिर ही मैंने आप लोगों को बता दिया, दर्शन कर लो, बारहवां ज्योतिर्लिंग इसे कहा जाता है और राजस्थान के अंदर, ठीक है। और ये यही पूछा था प्रश्न कि ये कहाँ है, तो ये यहाँ ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो है शिव जी का, अपने महादेव जी का प्रसिद्ध मेला बढ़ता है, महाशिवरात्रि का मेला, ठीक है। चलिए अब आओ फाल्गुन पूर्णिमा, ये तो कृष्ण पक्ष में आता है। फाल्गुन पूर्णिमा, पूर्णिमा के दिन होली का दहन किया जाता है। देखो अपन मनाते हैं ना होली, अपन सोचते हैं कि फाल्गुन महीने में अपन होली लगातार देखो दो दिन मनाते हैं। एक दिन तो होली का दहन किया जाता है, होलिका जलाई जाती है, ठीक है, और दूसरे दिन अपन मनाते हैं धुलंडी। यानी अपन जिस दिन होली मनाते हैं, अपने कहने का मतलब यह है कि अपन रंग गुलाल वगैरह लगाते हैं, वो धुलंडी के दिन लगाते हैं। और होली जो है उसके एक दिन पहले मनाई जाती है। धुलंडी जो है फाल्गुन महीने में नहीं आती, ये ध्यान रखना है। होली फाल्गुन महीने में आती है, धुलंडी फाल्गुन महीने में नहीं आती। धुलंडी इसके बाद चैत्र महीने के अंदर आती है, चैत्र महीने के पहले दिन ही, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। देखो होली तो है होली का दहन, अब आप लोगों को, आप लोगों को सबको पता है हिरण्यकश्यप वाली कहानी है, है ना। हिरण्यकश्यप, प्रहलाद, उनकी बहन होली का वरदान था, ये सारी कहानी आपको ध्यान है। और क्यों मनाई जाती है ये भी पता है, क्योंकि आप लोग जो है ये स्कूल व्याख्याता और वरिष्ठ अध्यापक की क्लास देख रहे हो, यानी कि बीएड करके आए हो, और इस समय तक इतना अनुभव तो आप लोगों ने ले लिया है कि होली क्यों मनाई जाती है ये तो आप लोगों को पता है। तो होली की मान्यताओं में देखो होलिका और प्रहलाद से जुड़ी कहानी है। दूसरा क्या है, बसंत ऋतु की शुरुआत हो गई, तो इसमें जो है कलर रंग गुलाल वगैरह उड़ाकर ये परंपरा रही। और नई फसल पकने पर उत्सव मनाया जाता है, ये भी है। और नई आपको पता है होले जलाए जाते हैं। होले एक तो कह देते हैं जैसे गेहूं की बालियां जो पकड़ी होती है उनको सेका जाता है, दूसरे चने, ठीक है ना। तो ये फसलें यहाँ पे पकने का समय हो जाता है, तो यहाँ पे यही चीज है। तो ये एक नई ऋतु का भी आरंभ है। और ये अब मैं बताऊं आपको, ये तो थी होली की बात, ठीक है। अब मैं बताऊं कुछ प्रसिद्ध होलियां हैं, उसके बाद में मैं बताऊंगा धुलंडी क्यों मनाई जाती है, ठीक है। अब होली आया है तो कुछ प्रसिद्ध होलियां, अलग अलग तरह की होली। अब ये अलग अलग तरह की होलियां है ना, ये सारी ये होली का दहन के बाद धुलंडी के दिन मनाई जाने वाली चीज है, ठीक है। कहते क्या है अलग होलियां, लेकिन माह चेंज हो जाता है, ये ध्यान रखना। धुलंडी वाला माह अलग है, ये अलग है।
अब देखो अलग अलग आपको याद रखना है। दूध दही की होली, दूध दही की होली देखो दूध कहाँ ज्यादा होगा, जहां कृष्ण भगवान और ग्वाले होंगे, तो ग्वाले ज्यादा है तो ये नाथद्वारा के अंदर मनाई जाती है। कोड़ा मार होली, कोड़े मारते हैं, दो समूह होते हैं और भिगो भिगो के कोड़े मारे जाते हैं। बिनाए, और वर्तमान बिनाए कहाँ आ गया, केकड़ी के अंदर। पहले अपन पढ़ते थे बिनाए अजमेर, वर्तमान बिनाए आ गया है केकड़ी के अंदर, ठीक है, तो केकड़ी याद रखना है। गाबा, गाबा कहा जाता है कपड़ों को, तो कपड़ा फाड़ होली। अब बोलो कैसी खतरनाक होती होगी, ये पुष्कर के अंदर मनाई जाती है, और पुष्कर कहाँ है, पुष्कर है अजमेर के अंदर, ठीक है। फिर देखो राड रमन होली, राड रमन होली भीलूड़ा डूंगरपुर के अंदर मनाई जाती है। रोने बिलखने की होली अलग अलग तरह की है, ये जोधपुर के अंदर मनाई जाती है। फिर देखो बादशाह होली, बादशाह होली जो है नाथद्वारा के अंदर मनाई जाती है, और एक बादशाह सवारी भी निकाली जाती है जो अब वर्तमान ब्यावर जिले के अंदर है। पहले ब्यावर अजमेर पढ़ते थे, तो बादशाह होली तो नाथद्वारा के अंदर पढ़ना है, लेकिन बादशाह सवारी साथ में ध्यान रखनी है कि कहाँ है, ब्यावर। ये सारी चीजें याद करनी है ऐसे कैसे, ये संकलित है पूरी, आप लोगों को एक जगह मिल रही है, आप लोगों के कंफ्यूजन नहीं कि हाँ फलानी होली कहाँ थी वो कहाँ थी, ये सारी ऐसे कि ऐसे अपने वन लाइनर में भी दे दी है हमने, है ना, ये उसी का पेज है, GGD वन लाइनर जो आपको दी है उसी का। देवर भाभी की होली, यानी देवर भाभी की जो होली है वो आपको ध्यान रखना है, ब्यावर के अंदर मनाई जाती है। फिर देखो गोबर के कंडों की होली, ये गलियाकोट डूंगरपुर के अंदर है, गोबर के कंडों की होली, गोबर के जो छाणे होते हैं ना वो। अंगारों की होली, ये लाल सोट दौसा और केकड़ी यहाँ की फेमस है अंगारों की, ठीक है। इसके अलावा देखो एक और स्लाइड है इसकी, ध्यान रखना, पत्थर मार होली, पत्थर मार होली बालोतरा ब्यावर और एक बाड़मेर भी कर देना, क्योंकि कुछ क्षेत्र तो बालोतरा में चला गया, कुछ क्षेत्र बाड़मेर के अंदर है, वहां भी मनाई जाती है। लठमार होली श्री महावीर जी करौली के अंदर, श्री महावीर जी का मंदिर है यहाँ। डेगची यानी कि बाल्टी, कैसे होली होगी बोलो, बाल्टी मार डेगची मार होली जो है वो बीकानेर के अंदर मनाई जाती है। नहान एक तरह का महोत्सव है, नहान तो क्या है, महोत्सव के रूप में माना पूजा मतलब मनाया जाता है। सांगोद कोटा के अंदर। मुर्दों की होली मरुधनी भीलवाड़ा के अंदर। फूलों की होली गोविंद देव जी जयपुर के अंदर जो मंदिर है। कंकड़ मार होली जैसलमेर के अंदर। और भाटा गैर की जाती है आहोर जालोर के अंदर, ठीक है, आहोर जालोर के अंदर ये। तो ये सारी की सारी आपके आगे होलियां संकलित सारी की सारी, ठीक है। तो ये सारे याद करनी है। देखो याद कैसे करोगे, पढ़ो एक बार, दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो, फिर एक तरफ रखो हाथ, ठीक है, लिख कर कि हाँ आप मुझे इसमें से याद हुई कि नहीं, डेगची मार कहाँ है, फूलों की होली कहाँ है, ठीक है, इस तरीके से, और उसके बाद में याद हो जाएगी। लो स्क्रीनशॉट आगे बढ़े।
आइए अब देखो, अपने क्योंकि क्लासेस शुरू की थी अपन ने त्योहार वाली, वो चैत्र शुक्ल पक्ष से की थी, नवरात्र नया वर्ष जो प्रारंभ हुआ वहां से। तब मैंने आप लोगों को समझाया था कि चैत्र महीना जो है वो दो साल के अंदर, साल का प्रारंभ भी चैत्र से और अंत भी चैत्र से। तो प्रारंभ भी अपन ने चैत्र से किया क्लास को, और हिंदू त्योहारों की अंतिम क्लास भी अपने कैसी आ रही है, चैत्र महीने की। तो चैत्र माह के अंदर ही पहला जो दिन है चैत्र कृष्ण पक्ष का, वो धुलंडी के रूप में मनाया जाता है। अब धुलंडी क्यों मनाते हैं मैं बताऊं। देखो, धुलंडी से जस्ट एक दिन पहले यानी कि फाल्गुन पूर्णिमा के दिन होलिका दहन हुआ, यानी होलिका जो थी वो मर गई। होलिका की सगाई हुई थी। किसकी? होलिका की सगाई इलोजी से हुई। इलोजी एक राजस्थान के लोक देवता के रूप में पूजे जाते हैं, इन्हें कहा जाता है छेड़छाड़ का देवता। यहाँ हमारे पास ही पाली जिले के अंदर ही बंदर गांव है, जहां पे ब्राह्मण बाहुल्य क्षेत्र है और वहां पे इलोजी की सवारी निकाली जाती है। ठीक है, बहुत अच्छा महोत्सव होता है। एक व्यक्ति को इलोजी बनाया जाता है और फिर वो पूरे हंसी मजाक और हंसी ठटोली होती है इसके अंदर, और इनकी सवारी निकाली जाती है। इन्हें छेड़छाड़ का देवता कहते हैं। इनकी सगाई हुई होलिका से। अब होलिका तो पूर्णिमा के दिन जो है भस्म हो गई अग्नि के अंदर। जब इलोजी वहां पे पहुंचे तब तक होलिका राख हो चुकी थी, और तब इलोजी ने जो है उसकी याद में, उनकी स्मृति के अंदर उस राख को लेकर अपने पूरे शरीर पर लगाया है और कहते हैं कि इसी प्रतीक के रूप में जो है धुलंडी मनाई जाती है। अब राख तो लगाते नहीं, अब गुलाल लगाते हैं, ठीक है, तो इसी के लिए रूप में। फिर दूसरी मान्यता यह है कि देखो ऋतु चेंज होती है तो फिर गुलाल उड़ाकर खुशियां मनाई जाती है, ये सारी चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चैत्र कृष्ण एकम, इस दिन जो है यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है। रंग पंचमी, चैत्र कृष्ण पंचमी को। शीतला अष्टमी, शीतला अष्टमी कहते तो कई कई जगह सातम को मनाया जाता है ये शीतला सप्तमी, ठीक है, और शीतला अष्टमी दोनों कई कुछ स्थानों पर सप्तमी, कुछ स्थानों पर अष्टमी, त्योहार एक ही है। किसकी पूजा होती है? शीतला माता की। आती कब है? चैत्र कृष्ण अष्टमी या सप्तमी। इस दिन शीतला माता की पूजा होती है। मासियोड़ा खाया जाता है, यानी ठंडा भोजन। एक दिन पहले जो है भोजन बनाया जाता है। और मतलब ये ये है ना एक तरीके से ये बच्चों की संरक्षिका देवी है और ये बच्चों का ही त्योहार है, मैं तो ये मानता हूँ, क्योंकि एक दिन पहले जो है जितने भी घर की गृहिणियां, माताएं, बहनें जो भी है वो सारी जो है पकवान बनाती कई तरह के, मतलब सब तरह के, तला तली हमान ज्यादा हुआ है, ठीक है, चिप्स है, अपन पापड़ है, खिचिया है, भूंगड़ा भूंगड़ी वगैरह सब। और उसके बाद में बच्चों को जो आता है आनंद। इसमें आपको पता है वो भूंगड़े आते हैं, है ना, मैं देखो देसी हूँ, भूंगड़े आते हैं तो मैं जब छोटा था ना, अब अनमोल करती है ऐसे, वो उसको सिखाया भी मैंने। अब क्या है कि हम जब छोटे थे तो पांचों अंगुली के अंदर पांचों भूंगड़े पहनकर और फिर खाते थे।
और वो बचपन था, वो बचपन वापस नहीं आ सकता। वही असली जिंदगी थी और वही जीवन के रंग थे। अब तो भाग दौड़ का माहौल है, क्या पता ही नहीं चलता कहाँ भूंगले तले और कहाँ खाए, कोई पता नहीं चलता। लेकिन वही दिन थे, वो वापस याद आते हैं। उस टाइम तो मतलब आधे तो तलते तलते ही खा लेते थे कि हाँ कई चीजें बनती, दही वड़े वगैरह ये सब, और फिर अगले दिन पूरे दिन खा खा करते बस। यानी कि ये जो है पूरे दिन जो है ये अब खाने के मामले में कौन ज्यादा मजे लेंगे, बच्चे। तो ये बच्चों का त्योहार है मेरे हिसाब से। तो जोधपुर में गुडला महोत्सव मनाया जाता है। अपन ने पहली क्लास में मैंने आपको शुक्ल पक्ष में बता दिया था, जिसे टेलीग्राम पे संशोधन भी करवाया था कि इसको कृष्ण पक्ष में करना है गुडला महोत्सव, ठीक है। अशोका अष्टमी के दिन बताया था। अशोका अष्टमी तो वहीं रखनी है, लेकिन गुडला महोत्सव जो है वो अपने कृष्ण पक्ष में ध्यान रखना है। बाकी स्टोरी पूरी वो कि वो ये गुडले खा मल्लू खा सब, लेकिन ये जो है महोत्सव आप लोगों को ये यहाँ पे कृष्ण पक्ष में ध्यान रखना है। चैत्र अमावस्या गोटिया अंबा मेला भरा जाता है बांसवाड़ा के अंदर। अब जब शीतला अष्टमी गई थी तब मैंने ये फैक्ट दिया था, ये GGD फैक्ट, इसको वापस मैंने शामिल किया है ताकि अपना एक रैपिड रिवीजन हो जाए, ठीक है ना। चलिए तो क्या है, देखो शीतला माता का मंदिर जो प्रसिद्ध मंदिर राजस्थान का है वो सील की डूंगरी चाकसू में है, और चाकसू वर्तमान में कहाँ है, जयपुर ग्रामीण। और ये जो शीतला माता की आप देख रहे हो ये प्रतिमा, ये मतलब शीतला माता के प्रतीक के रूप में जो है ईंटों की पूजा की जाती है, और ये हमारे घर का ही शीतला माता का फोटो है। और ये देखो अनमोल खड़ी है पास में। तो इस तरीके से श्रृंगार करके और शीतला माता की पूजा की जाती है इस दिन, ठीक है। देखो इस मंदिर का निर्माण कौन सा, शीतला माता का मंदिर सील की डूंगरी, इसका निर्माण किसने करवाया, माधो सिंह ने करवाया है। जोधपुर के कागा क्षेत्र में भी इसका मंदिर है, जोधपुर ग्रामीण क्षेत्र आ जाएगा, वहां के कागा में भी है। शीतला माता के उपनाम चेचक की देवी, शेडल माता, महामाई माता और बच्चों की संरक्षिका, बच्चों को शीतलता प्रदान करने वाली। फिर कहते हैं ना माता जी निकले तब इन माता जी की पूजा की जाती है, ठीक है। तो ये शीतला माता की सवारी गदा या गर्दभ, शीतला माता का पुजारी कुम्हार, शीतला माता के प्रतीक चिन्ह, इसको करना प्रत्येक आ गया, प्रतीक करना, प्रतीक चिन्ह दीपक। शीतला माता का मेला चैत्र कृष्णा सप्तमी और अष्टमी, इस दिन लोग बांसुड़ा खाते हैं। चाकसू में इनकी खंडित मूर्ति की पूजा की जाती है। खेजड़ी जो है, खेजड़ी का को भी शीतला माता मानकर पूजा कई जगह की जाती है। चैत्र कृष्ण अष्टमी को चाकसू में गधों का मेला भी भरता है और बैलगाड़ियां बहुत ज्यादा मात्रा में आती है यहाँ पे, तो इसे बैलगाड़ी का मेला भी कह दिया जाता है। और गधों का मेला भरता है ना, तो इधर कोई भी मंत्री या एमएलए एमपी वगैरह उद्घाटन करने नहीं जाता। कारण यह है कि इंसल्ट होती है कि कहाँ गए थे कि गधों के मेले के उद्घाटन करने में, तो थोड़ा सा बताने में उनको क्या है लज्जा लगती है, इसलिए वो नहीं जाते हैं, ठीक है। ये रैपिड बताया मैंने, वैसे मैंने इसका शीतला अष्टमी का एक सेपरेट वीडियो बनाया था जब ये आई थी तब, उसे देख लेना, उसमें स्टोरी वगैरह सब बताई है, ठीक है। चलो लो स्क्रीनशॉट, अभी बताऊंगा तो क्लास बहुत लंबी हो जाएगी, फिर एक स्पेशल सेशन चाहिए इसके लिए।
ठीक है, चलिए आइए अब पढ़ते हैं इस फैक्ट को, एक रैपिड रिवीजन करते हैं इसका भी। वैसे अपन ने ये जो एकादशियां हैं ये सारी अभी ये जो छठी क्लास थी आज तो ठीक है, इस दरमियान सारी पढ़ी है, जो मान लीजिए नहीं भी पढ़ी तो भी इसके अंदर आ गई है। अब जो सबसे पहले तो ये करो, मोबाइल को करो तिरछा आड़ा, ठीक है, चैट बॉक्स में कोई लेना देना नहीं है, चैटिंग में कोई धमीड़ा नहीं लेना है, ठीक है, करो आड़ा, फुल स्क्रीन करो और फिर देखो तो क्लियर दिखेगा। दूसरी बात, नहीं दिखे तो भी तीन पांच नहीं करनी, यार सर नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा, चार बार टाइप करो नहीं दिख रहा, इनो बढ़िया एक बार आड़ी स्क्रीन कर दो, क्वालिटी बढ़ा लो मोबाइल के वीडियो की और देख लो। नहीं दिखे कोई बात नहीं, टेलीग्राम पर पूरी इमेज एचडी के रूप में दी है, उसको सेव करो, आड़ी करके देखो, बढ़िया जूम करके देखना है, कैसे भी देखना देखो, ठीक है। सॉल्यूशन सारे आपके पास है सर, कोई एक एक सॉल्यूशन एक एक टावर नहीं करना है, भैया दिखे कौन दिखे, दिखे कौन दिखे, सॉल्यूशन आप लोगों के पास ही है और आपको ही समाधान ढूंढने हैं। भले ही अब लाइव चैट के इनके कोई मैसेज जो है लगातार देखे नहीं जाते, आपको कोई समस्या है भी तो क्लास पूरी होने के बाद कमेंट करें, उन कमेंट पे देखे भी जाते हैं, जो सॉल्यूशन के लायक होते हैं उनके सॉल्यूशन भी किया जाता है, और जिसका समाधान विद्यार्थी खुद कर सकता है उसका नहीं किया जाता, ठीक है। क्या इसका तो सॉल्यूशन खुद है, ये तो ऐसी आ, मतलब मैं चाहता हूं आप लोग आत्मनिर्भर हो, लेकिन आप तो मतलब मेरे ऊपर ही निर्भर होते जा रहे हो, ये नहीं करना है, आपको आत्मनिर्भर बनना है, ठीक है। देखो निर्जला एकादशी रैपिड रिवीजन करते हैं, कब आती है? ज्येष्ठ शुक्ला एकादशी को, ठीक है। फिर देखो देवशयनी एकादशी, देवशयनी यानी कि देवताओं के सोने का दिन है। आषाढ़ शुक्ला ग्यारस को इस दिन देवता चार माह के लिए निद्रावस्था में सो जाते हैं, राजा बलि के पास में योग निद्रा में सो जाते हैं, ठीक है। और चार माह तक कोई भी मांगलिक कार्य नहीं होते, देवता सोए हुए हैं तो कैसे होगा। इसे हरिप्रबोधनी एकादशी या लाड़ी बोहनी के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तुलसी एकादशी कब आती है? कार्तिक कृष्णा एकादशी को, इसे रमा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। गीता जयंती मार्गशीर्ष शुक्ला एकादशी को आती है, गीता जयंती के रूप में मनाते हैं। योगिनी एकादशी आषाढ़ कृष्णा एकादशी को ही योगिनी एकादशी भी कहते हैं, ठीक है। यही ये जो है ना, इसी का नाम आषाढ़ आ, ये तो है शुक्ला वाली, देखो यही फर्क है, ये तो है शुक्ला एकादशी और ये है कृष्णा एकादशी, यही अंतर करना है, ठीक है। योगिनी एकादशी जो है कृष्ण पक्ष के अंदर आती है और ये आती है शुक्ल पक्ष के अंदर, यहां पे अंतर करना है। जल झूलनी एकादशी ये आती है भाद्रपद शुक्ला एकादशी को, इसे देव झूलनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है और इस दिन देवताओं की मूर्तियों को स्नान हेतु लाया जाता है। मंडपिया, मंडपिया कहाँ आया हुआ है? चित्तौड़। और गढ़बोर राजसमंद में झांकियां निकाली जाती है जिसे रेवाड़ी कहा जाता है, ठीक है। यानी कि रेवाड़ी इसी दिन, रेवाड़ी निकाली जाती है, ठीक। यानी कि देवता इस समय करवट लेते हैं और मूर्तियां जो है अपने, मैंने बताया था आपको, बेवाण के अंदर बिठाकर स्नान के लिए लाई जाती है। देव उठनी एकादशी, ये कार्तिक शुक्ल एकादशी को, इसे प्रबोधनी एकादशी भी कहते हैं। चार माह देवता जो सोकर उठ जाते हैं, यानी कि मांगलिक कार्य फिर से यहां से शुरू हो जाते हैं। इस दिन भगवान शालिग्राम का विवाह तुलसी से भी करते हैं, ठीक है, तुलसी विवाह वाला। कामिका एकादशी श्रावण कृष्णा एकादशी को आती है, इस दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, ठीक है। तो ये सारी एकादशी एक साथ आ गई ताकि आप लोगों के कंफ्यूजन नहीं हो किसी भी तरह का, कोई कंफ्यूजन नहीं। इसका स्क्रीनशॉट नहीं भी लोगे तो चलेगा, टेलीग्राम पर ये मूल इमेज बिना ये राइट की हुई इमेज जो है उपलब्ध करवाई है फैक्ट के रूप में। हर रोज फैक्ट जरूर आपको लेना और पढ़ना और याद करना है, मतलब फैक्ट भी पढ़ लिया ना तो कई सारे एग्जाम तो ऐसे हैं जो फैक्ट के अंदर भी आप निकाल दो कि पूरी किताब लिख लें इसको तो देखकर, ठीक है। चलिए लीजिए स्क्रीनशॉट फिर भी, ठीक है। चलो इसी के साथ में अपनी हिंदू त्योहारों से संबंधित क्लास पूरी हुई और जिसको प्रैक्टिस करनी है वो सब आप जानते हो कि हाँ कर सकते हो ऐप से, ठीक है। अब अपन पढ़ेंगे मुस्लिम संप्रदाय से संबंधित एक क्लास पढ़ेंगे और एक और अलग से पढ़ेंगे, यानी कि त्योहार वाला पूरा ही chapter with concept with tricks सभी तरीके से संपन्न हुआ, ठीक है। चाहे आप रीट में पूछे, चाहे सेकंड ग्रेड में पूछे, चाहे फर्स्ट ग्रेड में पूछे, टीचर वैकेंसी के अंदर तो सवाल कैसे बाहर जाएगा। इसके अलावा प्रैक्टिस कर लेना आप, ठीक है। अभी तो जैसे इस टेस्ट सीरीज में अभी जो बताई ना उसमें तो ये नहीं जुड़ा है क्योंकि उसमें नए जिलों के अनुसार सेट होकर बिल्कुल व्याख्या के साथ में वो टेस्ट जुड़ रहे हैं, आठ दस टेस्ट जोड़े हैं इस वाले में, ये जो अभी ये वाली टेस्ट सीरीज है ना, और बहुत कम पाँच हजार बच्चों के अंदर तो बहुत कम सीटें बची है, बहुत जल्दी ये फिल हो जाएगी एक दो दिन में। जिसको ज्वाइन करनी है समय अनुसार कर लेना, बाद में फिर कोई बात नहीं, बाद में भी कर पाओगे, सोल्ड आउट नहीं करेंगे, लेकिन प्राइस बढ़ेगी, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगली क्लास में, अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।